ओम वंदे गौ मातरम। मित्रों, Swasthya Raksha से प्रभा आप सबका स्वागत करती है। आज हम बात करते हैं आंतों की समस्याओं के विषय में। आंतें जब जाम होती हैं, आंतों में जब समस्या होती है, तो मित्रों आंतों के जाम का सबसे बड़ा जो दुष्प्रभाव है हमारे जोड़ों पर पड़ता है, यानी कि हमारे जोड़े जाम होने लग जाते हैं, वात रोग बढ़ जाते हैं, जोड़ों में दर्द आ जाता है, साइटिका, गठिया, वात रोग जैसी समस्याएं बढ़ने लग जाती हैं और जिसे हम अर्थराइटिस के नाम से भी जानते हैं। तो ये समस्याएं होती हैं। उसके अलावा आंतों में, पेट में जलन होती है, चुभन होती है, आंतों में कई बार भोजन के 3 से 5 घंटे बाद भयंकर पेट में दर्द होता है और कभी कभी किसी को पाइल्स की समस्या हो जाती है, कोलाइटिस यानी कि आंव में आंव हो जाती है, संग्रहणी किसी IBS की प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये सारी जो समस्याएं ये हमारे आंतों की समस्याएं हैं मित्रों। और उसके अलावा सूजन भी होना ये बहुत सामान्य समस्या हो जाती है। तो आज हम आंतों में जो समस्याएं होती हैं उसके विषय में हम आपको विस्तार से जानकारी देंगे, कारण भी बताएंगे और इसका समाधान आप कैसे करें वो भी हम आपको बताएंगे। और मित्रों विस्तार से समाधान बताएंगे ताकि आपको विशेष कुछ और इधर उधर सोचना ना पड़े और आपको आपकी समस्याओं से समाधान मिल जाए। अब मित्रों मैं आपको पहले ही बता दूं, यदि आपको IBS का प्रॉब्लम है, यदि आपको आंव की समस्या है, क्योंकि इसमें कुछ निर्देश अलग होते हैं जो इस वीडियो के निर्देशों से आपको नहीं चल पाएंगे, तो इन दोनों समस्याओं के लिए हमारी प्लेलिस्ट उधर में हमने पहले अलग से वीडियो दे रखे हैं, आप उनको देखिए, उनके निर्देशों का पूरा पालन करिए। यदि आप पालन करते हैं तो आपको अपनी इन समस्याओं से पूरा छुटकारा मिल जाएगा। हाँ, समय लगता है क्योंकि आप बहुत सारे डॉक्टर्स वगैरह ट्राई करके हमारे पास आते हैं ना, तो ठीक होने में भी थोड़ा समय लग जाता है, पर यदि आप पूरे निर्देशों का पालन करेंगे तो आपको पक्का समाधान मिलेगा। तो चलिए अब हम आते हैं अपने आंतों की और समस्याओं पे। तो सबसे पहले मैं आपको इसके कारण बता दूं, इसके कारण क्या होते हैं मित्रों। सबसे पहला और सबसे बड़ा जो कारण है जो आंतों को बिगड़ने का, आंतों के खराब होने का जो मुझे दिखता है, वो पेट साफ करने वाले चूर्ण है मित्रों। क्योंकि आज हम देखते हैं कि सबको पेट साफ करना होता है, पर दिनचर्या का पालन किसी को नहीं करना, आहारचर्या का पालन किसी को नहीं करना, क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए वो ध्यान हमें नहीं देना, पर हमें पेट साफ करना है। तो ऐसी स्थिति में लोग चूर्ण खा के पेट साफ करने का प्रयास करते हैं। तो शुरुआत में थोड़े चूर्ण से काम चल जाता है, फिर धीरे धीरे चूर्ण बढ़ता जाता है और फिर धीरे धीरे वो चूर्ण बढ़ता तो चला जाता है, पर उससे भी फिर पेट साफ नहीं होता, तो समस्या कई बार और ज्यादा बढ़ जाती है मित्रों। तो यदि ये समस्या आपके साथ में, तो इससे क्या होता है, आपकी आंतें रूखी हो जाती है, क्योंकि चूर्ण जो है वो आंतों को रूखा बना देता है। और ऐसी स्थिति में जो आपका मल है वो कभी भी बंध के नहीं आता, वो मल छितरा बितरा यानी कि टूटा फूटा मल निकलता है, बंध के कभी नहीं आता, क्योंकि आपकी जो आंतें हैं वो आपके भोजन के पोषक पदार्थों को अवशोषित नहीं करती हैं। इसलिए शरीर में वीकनेस आना भी बहुत ही सामान्य सी बात होती है। जो ऐसी स्थिति में होते हैं उनके शरीर में कमजोरी होती है। बहुत अच्छा अच्छा भोजन करने के बाद भी, हेल्थी फूड लेने के बाद भी उनके शरीर में ताकत नहीं आती है, क्योंकि उनको मल, उनका जो मल है, जो भोजन है ना, वो आंतें अवशोषित नहीं करती हैं, बस चूर्ण के सारे निकल जाता है और शरीर को कुछ नहीं मिल पाता। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है मित्रों, शरीर की कमजोरी की भी और साथ ही जो हमारी आंतों की समस्या होती है उसके लिए भी। उसके अलावा एक बहुत बड़ी समस्या है मित्रों, एंटीबायोटिक या कहें हम जो पेन किलर्स हैं इनका सेवन करना, क्योंकि पेन किलर में स्टेरॉइड्स होते हैं जो हमारे शरीर को काफी नुकसान करती है, आप सब जानते हैं। वैसे एंटीबायोटिक जो मेडिसिन होती है, जो रेगुलर कुछ दवाइयां जो हम खाते हैं, क्योंकि मित्रों मैंने देखा है यदि ब्लड प्रेशर थायराइड की जो गोलियां खाते हैं ना, हम उनका ट्रीटमेंट करने जाते हैं तो हमें उनके हाथ पे पॉइंट नहीं मिलते हैं, हम पॉइंट दबाते हैं तो हमें पॉइंट ही नहीं मिलते हैं। फिर उन्हें हम थोड़ी देर प्राणायाम करवाते हैं, कुछ और करवाते हैं, प्राणायाम विशेष करवाते हैं, तो या तो 2 दिन बाद उनको पॉइंट मिल पाते हैं जो ये दवाइयां खाते हैं। इसका मतलब है कि उन दवाइयों में भी उनको पेन किलर जैसे कुछ स्टेरॉइड वगैरह दिए जाते हैं, जिससे उनको पेन किलर का काम भी हो जाता है, यानी कि स्टेरॉइड उन दवाओं में भी होते हैं। तो यदि आप ये दवाइयां खा रहे हैं तो इससे भी आपकी आंतों में बहुत बड़ा दुष्प्रभाव होता है जो आपको बहुत ज्यादा परेशान करता है। मित्रों, आपको डायबिटीज है, ब्लड प्रेशर है, थायराइड है, इसके लिए हमारी प्लेलिस्ट राजरोग में हमने वीडियोस दिए हैं, आप उनको देखेंगे तो आप अपनी इन समस्याओं को जड़ से ठीक कर पाएंगे और आपको फिर इनकी गोलियां और दवाइयां खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये सबसे बड़ी बात है मित्रों। तो आप वो वीडियोस देखिए, निर्देशों का पूरा पालन करिए, ना समझ में तो टिप्पणी वीडियो पर करिएगा, हम आपको उत्तर भी देंगे। तो आप पालन करेंगे तो आपको इससे भी समाधान मिलेगा। अब मित्रों, उसके अलावा एक बहुत बड़ा कारण जो है मित्रों, गर्म पानी में नींबू और शहद का सेवन। बहुत से लोगों को वजन कम करना है, पेट कम करना है, चर्बी घटानी है, बहुत कुछ करना है, तो ऐसी स्थिति में कुछ लोग, और विज्ञापन भी बहुत सारे आते हैं, बहुत सारे वीडियोस भी आप देखते हो कि गर्म पानी में नींबू और शहद का सेवन करें और आपका वजन कम हो जाएगा। मित्रों, इससे कई बार वजन तो कम हो जाता है, बहुत जल्दी भी कम हो जाता है, लेकिन जो आंतें खराब हो जाती हैं, इससे आंतें क्यों खराब हो जाती है मैं वो आपको भी बताऊंगी। तो ये जो परिणाम आता है ना मित्रों, ये बहुत भयंकर आता है। इस पर हमारी प्लेलिस्ट स्वास्थ्य नियम में हमने वीडियो भी दिया है, तो आप देखेंगे तो स्पष्ट हो जाएगा। क्या होता है ना मित्रों, जो शहद है ना वो अपने आप में रूखा होता है। शहद मीठा होता है, पर इसकी जो प्रकृति होती है वो रुक्ष होती है, रूखी होती है। और साथ ही शहद किस पेड़ का है, यानी कि वो धतूरे का है, कंटकारी का है, वो हम नहीं जानते, क्योंकि जिस मधुमक्खी ने या जिस जीव ने शहद इकट्ठा किया उसने कहाँ से परागकण लिए हैं और किस पौधे के लिए, वो हमें जानकारी में नहीं, विषकर है या क्या है हम नहीं जानते हैं। तो वो जो विष है वो भी शहद में आ जाता है, क्योंकि वो माइल्ड रूप में काम करता है। माइल्ड रूप में हमारे बॉडी के लिए बहुत अच्छा है। यदि ठंडे पानी में लिया जाए, सादा पानी में लिया जाए, ठंडे यानी कि सादा पानी में लिया जाए तो कोई नुकसान नहीं है, लेकिन यदि गर्म पानी में लिया जाता है तो उसके विष जल्दी प्रभाव देते हैं, जो हमारी आंतों को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा देते हैं। और साथ ही शहद का स्वभाव जैसा कि मैंने कहा रूखा है और नींबू भी रूखा है, ऊपर से गर्म पानी में मिल जाता है, ये और ज्यादा रूखा बना देता है, तो हमारी आंतें अंदर से पूरी तरह से रूखी हो जाती हैं। और मित्रों, यदि आपने बहुत ज्यादा इसका सेवन किया है तो कई बार आयुर्वेद ये कहता है कि इसका इलाज जल्दी होना संभव ही नहीं, क्योंकि ये सन्निपात में चला जाता है और इसका इलाज जल्दी नहीं हो पाता। इसलिए कभी भी भूल के ये गलती ना करें, नींबू, शहद और गर्म पानी बिल्कुल वर्जित माने, इसको कभी प्रयोग में ना करें, ये आपके लिए बहुत ज्यादा हानिकारक है। उसके अलावा कुछ लोग मांसाहार सेवन करते हैं। अब मित्रों, मांसाहार जो जीव मांसाहार करते हैं, आप उनको देखिए, उनकी दिनचर्या कैसी होती है, उनकी आंतों की साइज देखिए। हमारी जो आंतों की साइज है ना मित्रों, बहुत ज्यादा लंबी होती है, यानी कि 22 से 25 फुट की तो छोटी आंत होती है, और बड़ी आंतें जो होती है ना वो हमारी करीब 5 फुट की होती है। तो जब हमारी इतनी लंबी आंतें हैं, आप मानिए ना करीब 5 साड़ियों जितनी लंबी हमारी आंतें होती हैं। 5 साड़ी कितनी लंबी होती है, एक साड़ी 5 मीटर की होती है।
अब लंबाई मान लीजिए कितनी लंबी हो गई, तो इतनी लंबी आंतों में से जो मांसाहार है, मांसाहार अपने आप में मांसी है, वो मांस का लोथड़ा ही जैसा है। और जैसा कि मैं कई बार बताती हूँ आप लोगों को, यदि मेरे रेगुलर दर्शक है तो आपको पता होगा कि मैं कितना अच्छे से पानी पीने को बताती हूँ। और आजकल लोग पानी बहुत कम पीते हैं, वजन के हिसाब से पानी पीना तो कोई जानता ही नहीं है। तो ऐसी स्थिति में जब पानी कम पीते तो आपके जो आंतों में जो मल है, यानी कि जो मांस का मल है, वो आगे सरक नहीं पाता, जिससे आपके पेट साफ होने में दिक्कत होती है, क्योंकि उसमें अपनी गति नहीं है, वो फाइबर नहीं कि अपने आप गति कर जाएगा, थोड़ा बहुत उसमें थोड़ा बहुत पानी मिला तो हो जाएगा, नहीं, उसको पानी अच्छे से चाहिए होता है। जैसे कि बांस बाहर जो साफ किया जाता है उसको धोने में कितना पानी चाहिए होता है, वैसे हमारे शरीर के अंदर भी उसको धोने के लिए उतना ही पानी चाहिए होता है जो पानी आप नहीं देते हैं। और ऐसी स्थिति में आंतों में जाम होना, आंतों में मल का जाम होना बहुत ही स्वाभाविक होता है। तो मित्रों यदि ये समस्या है तो आप वजन के हिसाब से पानी पीजिए, कितना मैं आगे आगे, आगे बताती हूँ आपको। उसके अलावा कुछ लोग जागरण करते हैं, दिन को रात, रात का दिन बनाते हैं, यानी कि रात भर जागेंगे दिन भर सोएंगे। अब मित्रों मैं आपको बता दूं, जब वो जागने का समय आता है तब वो सो जाते हैं, और उससे ऐसी स्थिति में रात भर जागे, कुछ ना कुछ खाया पिया, और जब ऐसी स्थिति में खाते पीते हैं तो मोस्टली जंक फूड ही खाए जाते हैं, यानी कि कुछ फरसान बिस्किट या बाहर का कुछ मंगवाया वो सब खाते हैं। तो मित्रों ये जंक फूड जो है ना, ये मोस्टली मैदे का और कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं, कुछ मसाले होते हैं ऐसे जो हमारे शरीर के लिए अच्छे नहीं होते, पचने में योग्य नहीं होते, जिसमें अजीनोमोटो ना जाने क्या क्या बताया जाता है। तो ये सारी चीजें हमारे आंतों के लिए बहुत विषकर होती हैं। और मित्रों मैदा जो है इतना बारीक पिसा हुआ होता है कि वो आंतों में चिपकता है तो छूटने का नाम नहीं लेता। आप देखिए मैदे की बिस्किट खाइए, कुछ भी चीजें आप मैदे की जो खाते हैं वो आपके दांतों में कैसे चिपक जाती है, समोसे की जो ऊपर की परत वो कैसे चिपक जाती है, नमकीन वगैरह वो कैसे चिपकती है। तो ये जो चीजें आंतों में चिपकती है ना, वो सब मित्रों जाके दांतों में चिपकती है, वो आंतों में भी चिपकती हैं। जो दांतों में चिपकने वाली चीजें हैं वो सब जाके आंतों में भी चिपकती हैं, इसलिए दांत और आंत नाम सेम है, वैसे बोलने में थोड़ी सी गड़बड़ होगी। तो जो दांतों में चिपकता है वो आंतों में भी चिपकता है, इसलिए जो दांतों में चिपकता है वो आपके लिए घातक है। तो जो दांतों में चिपक रहा है वो मत खाइए। अब इसमें चॉकलेट्स भी शामिल हो जाती हैं। अब चॉकलेट यदि आप चबा के खाते हैं तो उसमें जो लार मिलनी चाहिए वो नहीं मिलती, जिससे वो पच नहीं पाती है। तो चॉकलेट जो खानी है उसको घोल के खाइए, यानी कि उसको मुंह में अच्छे से घोल लीजिए, उसमें लार बनने दीजिए तो थोड़ा हजम भी हो जाएगी। वरना यदि आप चबा के चॉकलेट खा रहे हैं तो आपकी कभी हजम नहीं होगी और वो आंतों को जाके जाम कर देगी, आंतों में परत लेयर बना देती है। उस लेयर का भी क्या परिणाम आता है मैं आपको वो भी बताऊंगी। उसके अलावा कुछ लोग अल्कोहल यानी कि अल्कोहल का सेवन करते हैं, वो भी बहुत हानिकारक होता है मित्रों। तो ये जो अल्कोहल जो है ना वो हमारे शरीर को बहुत कितना डैमेज करता है मुझे अलग से बताने की आवश्यकता नहीं है। पर हाँ, जो जंक फूड सेवन करते हैं, जैसे कि मैंने कहा आंतों में अंदर लेयर जम जाती है, ये क्या होता है मित्रों मैं आपको बता दूं। जो लोग रात को जागते हैं, जंक फूड सेवन करते हैं, मैदे की चीजें सेवन करते हैं, इनका क्या प्रॉब्लम होता है खासकर रात को जागने के बाद, कि आप जो रात को जागे हैं, आप सुबह जब पेट साफ होने का समय आता है आप खा पी के सो जाते हैं, और ऐसी स्थिति में जब पेट साफ होना चाहिए आपका पेट साफ नहीं होता। और उसके बाद क्योंकि सुबह जो 4-5 बजे के आसपास का जो समय होता है ना, ये बात चलता है, तो उस समय जो आपको ये पेट साफ होने में काफी सुविधा रहती है। पर उसके बाद जब सूर्योदय होता है उसके बाद जो है आंतों में जो फंसा है ना, जो भी आंतों में रखा है वो सब अवशोषित होने लग जाता है, जो आपके शरीर को गंदगी देता है। अब जब ये गंदगी आपके शरीर को मिलेगी तो आपका शरीर दूषित होगा, ना कि पोषित होगा। तो ये स्थिति जब बनती है और उसके बाद जब आप उठते हो, कितने बजे उठते हो भरोसा नहीं है, 7, 8, 9, 10, 12 बजे, तो उस समय आप सोचो कि पेट साफ हो जाए, not possible, और उस समय आपकी स्थिति बहुत बिगड़ जाती है। तो ये आप गलती ना करें। हाँ, अब मैं एक विशेष बात बता दूं मित्रों, कई बार क्या होता है, जो परिणाम शूल होता है, जो मैंने शुरुआत में बताया था कि भोजन के 3 से 5 घंटे बाद जो दर्द होता है उसका कारण क्या होता है, जो आप ये जो भोजन करते हैं जो आंतों में जमता है वो आंतों के अंदर एक लेयर बना देता है जो कड़क हो जाती है। वो इतनी कड़क हो जाती है कि जब आप भोजन करते हो कड़क लेयर के पास जब भोजन जाता है तो आंतों में दर्द देता है, और ये दर्द जो है किसी पेन किलर से शुरुआत में तो ठीक हो जाता है, बाद में नहीं होता। और उसके बाद एक बहुत बड़ी समस्या और होती है मित्रों इसमें कि ये जो आप रिपोर्ट वगैरह निकालोगे ना उसमें कुछ भी नहीं आएगा, आपकी रिपोर्ट नहीं लाएगी, पर आप खाने में डरने लग जाओगे, क्योंकि मेरे पास ऐसे लोगों ने 3-4 पेशेंट मैंने ऐसे ट्रीट किए हैं, ये खाना खाने में दीदी डर लगता है, हमसे खाना नहीं खाया जाता, हम क्या करें समझ में नहीं आता है, ये खाना खाते ऐसा लगता है कि बस अभी ये दर्द उठेगा और हमें बहुत भयंकर पीड़ा होने वाली है। अब मित्रों सबसे पहले मैं इसी दर्द का समाधान आपको बता दूं, जो दर्द ऐसे उठता है उसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको एक मैं 15 से 20 दिन आपको जितना करना है ये आप तय करेंगे, मैं उसको नहीं बताऊंगी। आप कितना कर पाते हैं, कितना सहन कर पाते हैं, ये सब आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि आपको कुछ दिन कह लो कि आहार नहीं लेना, ऐसी स्थिति बननी है। आपको क्या करना है, जैसे आपको इस प्रयोग को शुरू करना है, ये प्रयोग क्या मैं आपको बताऊंगी और शुरुआत से बता देती हूँ आपको। जब ये प्रयोग शुरू करना, प्रयोग है हमारे दूध और अरंडी का तेल का। आपको क्या करना है, अरंडी का तेल कितना लेना ये आप अपने शरीर के हिसाब से तय करेंगे। एक गिलास दूध ले लीजिए, करीब 200 ml आपको दूध ले लेना है, 200 ml दूध लेना, उसको ना गर्म रखना है ठंडा करना है, ध्यान रखें ना गर्म चाहिए ना ठंडा चाहिए, एकदम रूम टेम्परेचर का दूध आपको चाहिए। और इस दूध को अच्छे से आप मीठा कर लीजिए, जितना आपको मीठा अच्छा लगता है वैसा मीठा कर लीजिए, फिर मीठे के बिना आप दूध पी नहीं पाएंगे, ये बहुत मुश्किल होता है, मेरे से नहीं पिया जाता, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ मुझसे नहीं पिया जाता है। हाँ, अब इसमें आपको मिलाना क्या है, इसमें आपको डालना है 50 से 100 ग्राम, जितना आप हजम कर पाए या जितना आपके पेट को अनुकूल लगे, क्योंकि मैं ये नाप से नहीं बता सकती हूँ, पर मिनिमम 50 ग्राम जाता है ऐसा मुझे पता है। तो 50 से 100 ग्राम आपको अरंडी का तेल ले लेना है। मित्रों मैं तो 150 ग्राम भी पी गई तो भी मुझे कुछ नहीं हुआ था, पर मुझे पिलाया गया था तो, पर हाँ 50 से 100 ग्राम आप लीजिए। कैसे करना है तो मैं आपको बता देती हूँ। उससे 2 दिन पहले जब ये प्रयोग अरंडी का तेल और दूध का प्रयोग करना, उससे 2 दिन पहले आपको क्या करना है, सुबह आपको अच्छे से भोजन कर लेना है। हम 2 ही टाइम भोजन करते हैं, सुबह शाम, दोपहर का हम भोजन नहीं गिनते, उसमें हम फल वगैरह लेते हैं उसको हम नहीं गिनते हैं, तो सुबह शाम 2 ही टाइम भोजन करते हैं। तो सुबह का भोजन आप अच्छे से लेंगे, शाम को आप खिचड़ी खाएंगे, खिचड़ी होगी दाल चावल की, गाढ़ी खिचड़ी चलेगी। उसके बाद अगले दिन सुबह आप दाल चावल यानी कि मूंग की दाल की खिचड़ी होती है यहाँ पे, और कोई दाल नहीं लेनी है, और पतला चावल जो भी आप ले लें, चावल ले लें, हाँ चावल ठीक है, पर पॉलिश वाला चावल ना हो, बिना पॉलिश का चावल हो, और मूंग की दाल छिलके वाली हो, बिना छिलके वाली ना हो, यानी कि धुली हुई दाल नहीं चाहिए, हरी जो दाल आती है ना मूंग की, वही आपको लेनी है। अब सुबह आप क्या करेंगे, मूंग की दाल और चावल की रात को गाढ़ी खिचड़ी ली थी और सुबह वापस पतली खिचड़ी लेंगे, दूसरे दिन की बात है। और शाम को आप मात्र दाल का पतली दाल बनाएंगे, यानी कि एक मुट्ठी दाल को आप करीब एक कटोरी भर के सूप बना लीजिए, ये आप पी सकते हैं। और उसके बाद रात को जब आपको लगे कि आप नींद आ रही है तो उस समय आपको दूध और एरंडी का तेल ले लेना है और ये आपको पी के सो जाना है। उसके बाद आप सुबह उठेंगे, आप देखिए आपका पेट साफ होगा जैसा भी हो। और दिन भर में आपको क्या करना है, स्वास्थ्य नियम के हिसाब से सबके लिए, ये खाली आपके लिए ऐसा नहीं है, ये सबके स्वास्थ्य नियम के हिसाब से मतलब वजन बटा 10 करके आपको पानी पीना है। आपका जितना भी वजन उसको 10 से भाग दीजिए, उतना पानी पीने की कोशिश करिए। उसके अलावा नहीं जाता तो मैक्सिमम पानी आप पीजिए जितना आप पी सकते हैं। नहीं माना कि 100 किलो वजन है तो आपका 10 लीटर पानी बनता है, तो कम से कम 5-6 लीटर पानी पर तो आइए। 10 लीटर नहीं पिया जा रहा तो उतना तो करिए, क्योंकि जितना पियेंगे उतना आपका अंदर से सफाई करेगा। अब आपको क्या करना है, आपको ये कितने दिन अभ्यास करना है वो आप देख लीजिए, मैं आपको बता देती हूँ। ये आपको रोज रात को लेना है दूध और एरंडी का तेल, रोज आपको रात को लेना है। कब तक आपको लगे कि वीकनेस आ रही है तो मित्रों वहीं आप वो लास्ट दिन आप कर दीजिए, जिस दिन आपको लगता है वीकनेस आ रही है उस दिन आपको लास्ट कर दीजिए और उसके बाद आपको रात को नहीं लेना। और अगले दिन जैसे हमने खाना छोड़ा था, यानी कि हम खाना छोड़ा था, उसके बाद हम वैसे ही 4-6 टाइम की डाइट पे लेकर खाना वापस शुरू कर पाएंगे। क्योंकि जैसे कि हमने आज रात को ले लिया, आज हमने लास्ट कर दिया। अब क्या करना है, सुबह हमें क्या लेना है, तो सुबह हमें लेना है क्या, ये दाल का पानी, यानी कि मूंग की दाल का पतला पानी सूप जैसा बना के लेना। उसके बाद शाम को हम लेंगे पतली दाल, मूंग दाल और चावल की पतली खिचड़ी लेंगे। अगले दिन हम सुबह सुबह जो लेंगे वो मूंग की दाल चावल की थोड़ी सी गाढ़ी खिचड़ी लेंगे और शाम को हम वापस एक नॉर्मल भोजन, अभी भी तीखी तले पे नहीं आना है, बहुत हल्का भोजन लेना, एकदम नॉर्मल भोजन पे आपको आने में कम से कम 7 दिन लेने हैं, मतलब करीब करीब 10 टाइम का भोजन आप जाने दीजिए, तब आप नॉर्मल भोजन पे आइए जिसमें आप थोड़ा तीखा वगैरह खा सकते हैं। उससे पहले आपको उस पर नहीं आना है, यदि आप उससे पहले आते हैं तो आपके लिए नुकसान कर सकता है। अब मित्रों जब ये 10-15 दिन जो भी आप ये ट्रीटमेंट लेंगे, यानी कि जो आप ये दूध और ये लेंगे एरंडी का तेल, उस समय आपको क्या खाना है, उस 10-15 दिन जो भी आप जितना भी समय आप बिताएंगे उसमें आप सिर्फ फलों का जूस लेंगे, पानी लेंगे, फलों का जूस लेंगे, अन्न आप कुछ नहीं लेंगे, अन्न आप करीब करीब बंद कर रहे हैं। और यदि जरूरत पड़ती है कुछ खाने की, जैसा लगता है कि कुछ खा लूं, तो बहुत ही पतला बना के आपको ये मूंग की दाल का पानी, यानी कि मूंग की दाल आप मुट्ठी भर मूंग की दाल लीजिए और अच्छे से उसको बाउल भर के बना लीजिए और अच्छे से उसको घोंट दीजिए और उसको आप पी सकते हैं। यही आपको लेना। यदि आप ये कर लेते हैं तो आप ये परिणाम यानी कि जो आंतों में भोजन के जो बात का दर्द है इससे आप छुटकारा पा जाएंगे। बहुत आसान है, कठिन कुछ नहीं है, तो इसको आप कर लीजिए। अच्छा, उसके अलावा आपको जो भोजन लेना, ये मैंने सबसे पहले इसका प्रयोग इसलिए बता दिया ताकि आपको बहुत अच्छे से समाधान मिल जाए। अब जो आपकी बाकी की समस्याएं हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है मित्रों, अपने भोजन को अल्कलाइन डाइट बनाइए। आपका प्रत्येक कौर, प्रत्येक घूंट अल्कलाइन डाइट बन सकता है। कैसे? आपको जैसा कि मैंने कहा स्वास्थ्य नियम के हिसाब से आपको पानी पीना है, तो पानी आप ज्यादा पियेंगे तो आपके मुंह में लार भी ज्यादा बनेगी। तो जो भोजन आप करते हैं, जो पानी आप पीते हैं, उसको मुंह में रखिए उतारिए। और चबाना है तो इतना चबाइए कि आपको उसके पीछे पानी ना पीना पड़े। यदि आप सूखी रोटी और सब्जी भी खा रहे हैं, सूखी सब्जी के साथ रोटी भी खा रहे हैं, तो भी आपको पानी या कोई भी लिक्विड का सहारा ना लेना पड़े। इतना भोजन को चबाएंगे तो आपका 100% प्रत्येक और अल्कलाइन बन के जाएगा, जो आपके आंतों के लिए बहुत सुविधाजनक होता है। मित्रों एक बात याद रखिए, दांतों ने यदि अपना काम नहीं किया तो आंतें अपना काम नहीं कर पाएंगे और कभी नहीं कर पाएंगी, तो आपकी आंतें कभी साफ नहीं होंगी। उसके अलावा आपको करना क्या है मित्रों, आप जो भोजन लेते हैं उसमें फाइबर युक्त भोजन लें। आप मोटा आटा पिसवाएं, मैदे जैसा आटा नहीं, मोटा आटा पिसवाएं, रोटी मोटी बनेगी चलेगी। जौ का आटा खाइए, इससे भी आपको काफी आराम मिलेगा। उसके अलावा आप जो एलोवेरा जूस जो होता है ना, उसको रात को या सुबह दोनों में से एक टाइम 10-10 ml जितना ले लीजिए, ये आपको काफी अच्छा काम करेगा। और इसके अलावा एलोवेरा की सब्जी भी बनती है मित्रों। मैं एलोवेरा की सब्जी हमारे दूसरे चैनल पर बना के बताऊंगी, वो डाइट वाले जो फूड वाले चैनल उस वीडियो है मैं उस पर डाल रही हूँ, तो वहां आपको मिल जाएगा। क्योंकि एलोवेरा की सब्जी जो है ना मित्रों, एक इतना सा एलोवेरा का टुकड़ा ले लीजिए, उसकी सब्जी बनाइए, मैं बना के बताऊंगी आपको, और बड़ी अच्छे से सब्जी बन जाती है। आप उस सब्जी का सेवन करिए, ये आपके आंतों को काफी अच्छे से साफ कर देता है। उसके अलावा आप जो भी भोजन करेंगे, एक बात ध्यान रखिए, उसमें बिल्कुल भी आपको मुंह में चिपके, दांतों में चिपके ऐसा भोजन नहीं होना चाहिए। और दूसरी बात आपको ध्यान ये रखना है कि आपको भोजन जो है, रात का भोजन 5 या तो 6 बजे, यानी कि सूर्यास्त से करीब पौना घंटा पहले या सूर्यास्त तक आप भोजन कर लीजिए, ताकि आपकी आंतें अच्छे से साफ हो सकें और आपको समस्या नहीं आए। उसके बाद आपको मैंने कई बार बताया है कुछ प्रयोग घी आदि का, घी और दूध कैसे सेवन करना है, जैसे मैंने अरंडी का तेल का वो तो अलग बताया। अब यदि आपको नॉर्मल पेट साफ करना है तो घी एक ग्लास दूध ले लीजिए, करीब 200-250 ml, उसमें करीब 2 चम्मच घी डालिए, उसको फेंट के गर्मा गर्म पी जाइए, जितना गर्म पी सकते हैं। इससे आपका पेट बहुत अच्छे से साफ हो जाएगा। और आपको मैं बता दूं, सबसे बड़ा एक प्रयोग है जो मैं कई वीडियोस में बता चुकी हूँ। आपका लेफ्ट हैंड है, ये लेफ्ट हैंड में आपको क्या करना है, ये जो हाथ है ना, यहाँ जो ये छोटी उंगली है उसके पास से ऐसे करके ऐसे करके ये ऐसे करना है। देखिए आराम से मैं करके बता रही हूँ, इसको मैं आपको स्केच पेन से बता दूं तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा, मार्क करके बता दूं तो आपको समझ में और अच्छे से आ जाएगा। आप स्केच पेन ले लीजिए, मार्कर ले लीजिए, जो आपको मिल जाए वो ले लीजिए। ये देखिए इस तरीके से जो हाँ मैंने लगाया ना, ऐसे करके ऐसे करके, बस ये आपको ऐसे करना है। इसको करने से आपका पेट, आंतें काफी अच्छी साफ हो जाती हैं। और ये आप इसका प्रयोग करते हैं, ऐसे ऐसे करते रहें तो इससे आपकी आंतों को मालिश मिल जाती है, जिससे आंतों को साफ होने में भी समस्या नहीं होती है। और मित्रों यदि आंतों में ज्यादा समस्या होती तो कुटजारिष्ट ले सकते हैं, ये पतंजलि का आता है, जहां से कुटजारिष्ट लेंगे वहां आप वैद्य की सलाह से लें, और कुटज घनवटी भी आप ले सकते हैं। उसके अलावा चित्रकादि वटी भी काफी अच्छा काम करती है। पर जिनको ब्लड प्रेशर है या जिनको नमक ज्यादा खाने से समस्या होती है तो चित्रकादि वटी ना लें, क्योंकि उससे में नमक 5 प्रकार के पंच क्षार होते हैं, नमक 5 प्रकार के होते हैं, तो कई बार नुकसान कर जाते हैं। तो मित्रों ये हमने आपको बता दिया। उसके अलावा आप यदि स्वास्थ्य नियम का पूरा पालन करते हैं, मैंने तीसरी बार बोल रही हूँ, स्वास्थ्य नियम का पूरा पालन करिए। मित्रों स्वास्थ्य नियम का पालन क्या है मैं आपको बता दूं। यदि आपको गैस वगैरह चढ़ती है तो नाक में तेल डालने से वो आपकी गैस वगैरह चढ़ना बंद हो जाएगा। और पानी जब यदि आप ठीक से पीते हैं, सही समय पर पीते हैं, सारी सावधानियां पानी पीने में रखते हैं, तो आपकी जो आंतों की जो समस्या, आपका मल पक्का बन के आने लग जाएगा यदि आप भोजन का पूरा पालन कर लेते हैं। क्योंकि आगे हमने बताया क्या खाना क्या नहीं खाना है, यदि पूरा पालन कर लेते हैं तो आपकी आंतों का मल बंद के भी आएगा और साथ ही आपको बहुत अच्छे से पेट साफ भी होगा। तो मित्रों ये सारी चीजें यदि आप करते हैं, पालन करिए मित्रों, समाधान आपको 100% मिलेगा और बड़ी से बड़ी समस्याओं से भी आपको समाधान मिल जाता है। बस आप थोड़े से कुछ सावधानियां कर लीजिए, कुछ प्रयोग कर लीजिए। हम आपको कठिन कुछ नहीं बताते, बस आप सरलता से करना है वो कर तो लीजिए और एक अभ्यास डाल लीजिए कि आप जब बैठे आप सीधे बैठे, आपके आगे कपड़ों में सलवटें नहीं होनी चाहिए। आप मुझे कभी भी देखेंगे, मैं वीडियो बनाऊं, कुछ भी करूं, कभी आप कुछ लोग मुझे ट्रेन में भी मिल जाते हैं तो आप कभी भी मुझे बैठा देखेंगे, मेरी पीठ हमेशा सीधी होती है। तो ऐसा करने से क्या होता है, हमारे आंतों में जो समस्या होती है वो नहीं होती है। और मित्रों एक बात और बता दूं, आपके पेट पे टाइट आए ऐसी इलास्टिक जो कई बार आजकल हम एक समस्या कर लेते हैं, जो पतला दिखे उसके लिए पेट पे कुछ पहनते हैं ना, वो क्या बोलते हैं, इलास्टिक वाला होता है पूरा, वो टाइट कर देता है, स्किन टाइट कर देता है, जिससे लोग पतले दिखते हैं। यदि आप ऐसी चीजों का यूज करते हैं तो ये आपके पेट को, आपकी आंतों को बहुत बड़ी समस्या में डाल देता है और इससे आपकी समस्याएं बहुत ज्यादा बढ़ जाती हैं। तो मित्रों इन सब चीजों से आप दूर रहें, इनको अवॉइड करें ताकि आपकी आंतें सही रहें, सुरक्षित रहें और आपको समस्याओं का सामना ना करना पड़े या कम से कम करना पड़े। तो मित्रों जीभ का थोड़ा सा चटाका छोड़िए, ये बाहर का खाना छोड़िए, जंक फूड छोड़िए, तो आपको स्वास्थ्य का चटाका हमेशा मिलता रहेगा और आप हमेशा स्वस्थ रहेंगे, मस्त रहेंगे और खुश रहेंगे, क्योंकि स्वस्थ रहना हमारी सबसे पहली जिम्मेदारी है अपने लिए। तो मित्रों वीडियो कैसा लगा अवश्य बताइएगा। डिस्क्रिप्शन में स्वास्थ्य नियम, प्राणायाम, व्यायाम के लिंक, जिसको पालन करके आप तन मन मस्तिष्क के सभी रोगों का समाधान कर सकते हैं। उसके अलावा इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर का लिंक, जहां हम मोटिवेशनल थॉट्स वगैरह डालते हैं, जो आपके दिमाग को ताजा रखने में, आपके दिमाग को निर्णय लेने में काफी सहायता देते हैं। तो वीडियो कैसा लगा अवश्य बताइएगा। हमने करीब आपके 20 मिनट लिए, 21 मिनट लिए, 21 मिनट आपके यूज हुए या क्या हुए बताइएगा। धन्यवाद। वंदे मातरम।